तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर प्रखर सिंह और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। आज की कहानी की बात करूं तो आज की अगर पूरी कहानी आपने सुन ली तो शायद आपको एक वेब सीरीज पीछे छूटती नजर आएगी। तीन चार घंटे की मूवी तो आपको यूं ही लगेगा कि शायद जो कहानी आज मैंने सुनाई, इस कहानी पे तो एक अच्छी खासी मूवी बन सकती है। और मूवी ऐसी कि इसको जो भी देखेगा एक बार उसकी आंखों में आंसू आ जाएंगे कि ऐसी चीज़ें आज भी होती हैं। कहानी एक ऐसी लड़की की है जिसके बचपन से लेके उसकी ज़िंदगी के वो पहलू जहां उसे एंजॉय करना था, जहां उसे कुछ अच्छा करना था, जहां उसे खुश होना था, उसकी सोच, उसके दिल में जो सच्चाई छुपी थी और उसके बदले जो कुछ उसे मिला, जो सज़ा मिली, शायद आप कितने भी पत्थर दिल हों, कहीं ना कहीं आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। हालांकि उस लड़की ने भी जो कुछ किया वो गलत किया, फिर भी आपको आज उस लड़की से हमदर्दी ज़रूर होगी। तो पूरी कहानी क्या है, सिलसिलेवार तरीके से आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो इस कहानी की शुरुआत होती है उत्तराखंड से। उत्तराखंड में एक जगह लगती है अल्मोड़ा, और मैं बात कर रहा हूँ साल दो हज़ार चार पाँच के आसपास की। इसी अल्मोड़ा में एक लड़की रहा करती थी जिसका नाम था शीतल। शीतल बेहद गरीब परिवार की लड़की। साल दो हज़ार चार पाँच में उस हिसाब से लड़कियों के उत्थान के लिए कोई चीज़ें भी नहीं थी, ना ही उतना सोशल मीडिया था, ना ही लोग इतने जानकार थे। अगर उस टाइम में कोई लड़की हाई स्कूल और बी ए बी एस सी कर ले तो भी अपने आप में बहुत बड़ी बात मानी जाती थी। आज जो नॉर्मल लगता है उस टाइम बहुत बड़ी चीज़ें थी। शीतल बेहद गरीब परिवार की थी, इत्तेफाक से पढ़ने लिखने में अच्छी थी, माँ बाप बहुत कम कमाते थे। तो शीतल की इच्छा थी कि अगर मैं थोड़ा बहुत पढ़ लूँगी तो पढ़ने के बाद अगर कोई सरकारी नौकरी मिल जाए तो माँ बाप की जो ज़िंदगी है ठीक ठाक तरीके से गुजरने लगेगी। लिहाजा शीतल ने मैट्रिक यानी हाई स्कूल का एग्ज़ाम दिया और ठीक ठाक तरीके से पास किया, फर्स्ट डिवीज़न। उसके बाद उसने इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम दिया, उसमें भी उसे अच्छे खासे अंक मिले। उसके बाद किसी ने उससे कहा कि अगर तुम तैयारी कर लो, और आज के टाइम में साल दो हज़ार चार पाँच में कंप्यूटर का बहुत डिमांड था, यानी अगर किसी को कंप्यूटर चलाना है और ख़ासकर अगर वो लड़की हो तो अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ मानी जाती थी। तो ऐसे ही किसी ने कहा कि अगर तुम कंप्यूटर का कोई कोर्स कर लो, थोड़ी बहुत तुम्हें टाइपिंग वगैरह आ जाए, थोड़ी बहुत तुम्हें कुछ प्रोग्रामिंग वगैरह आ जाए, तो तुम अच्छी खासी नौकरी पा सकती हो। लड़की की इंग्लिश अच्छी थी, जो शीतल है वो चली जाती है कोचिंग करने शहर में। अब जिस गांव में इसका घर था वहाँ से शहर जो था लगभग 25 किलोमीटर दूर था। 25 किलोमीटर जाने के लिए जो गवर्नमेंट बसेस होती थी उनका यूज़ करती थी, लेकिन माली हालत उतनी अच्छी थी नहीं, घर वालों के पास उतने पैसे नहीं थे कि डेली किराया दे सके।
तो अब ये क्या करे, जाने की जज्बा, जाने की इच्छा भी थी, साइकिल से भी मुश्किल था, साइकिल ये अफोर्ड भी नहीं कर सकती थी। लिहाजा फिर इसने एक तरीका अपनाया। उत्तराखंड पहाड़ी इलाका, तो वैसे तो सड़कें जो घुमावदार थी तो 20-25 किलोमीटर दूर था जहाँ इसे जाना था इसके कोचिंग सेंटर पे, लेकिन अगर ये शॉर्टकट लेती खेतों के रास्ते से, पहाड़ों के रास्ते से, जंगल के रास्ते से, तो महज 3 से 4 किलोमीटर का फासला, और इतना ये आराम से पैदल ट्रैवल कर सकती थी। लिहाजा इस लड़की ने सोचा कि कहाँ से जाएं और क्यों इतना खर्चा करें, पैदल ही चलते हैं। उसके बाद ये पैदल चलना शुरू करती है। कई दिनों तक लगातार ये उन रास्तों से जाती है। कई लोग इसको देखते भी, इसको समझाते भी कि जंगल के रास्ते से मत जाओ, कोई जंगली जानवर होगा, लेकिन ये कहती कि जंगली जानवर होंगे लेकिन मैं भी यहीं की लोकल हूँ, अब आदत हो गई है, पैसे भी बच जाते हैं और कौन सा जानवर मुझे कुछ कहेगा। बहरहाल ये तमाम चीज़ें चलती रही, वक्त धीरे धीरे गुजरता रहा। इसी बीच अक्सर जब ये जाया करती तो उसी रास्ते से एक ट्रक वाला निकलता था। कभी उसको सामान पहुंचाने उत्तराखंड आना होता तो उसी रास्ते से जाता, टाइमिंग भी कभी कभार मैच हो जाती है। तो एक दिन उस लड़की को जब जाते हुए उसने देखा तो उसने पूछा कि बेटा आप इस जंगल से क्यों जाती हो? तो उसने अपनी पूरी मजबूरी बताई। अब ये ट्रक ड्राइवर जब ये चीज़ सुनता है तो उसे बड़ा अफसोस होता है कि एक बिटिया जो पढ़ने लिखने में इतनी होनहार है वो इतने स्ट्रगल को कर रही है। उसने कहा कि एक काम करो, तुम कहीं छोटी मोटी नौकरी कर लो। इस पर उस लड़की ने कहा कि कहाँ से नौकरी। बहरहाल ये तमाम चीज़ें बातचीत इन दोनों में होती रही। एक दिन गुजर गया, दोबारा ट्रक ड्राइवर फिर आया, फिर से उसको देखा, फिर से बातचीत हुई। ऐसे ही अक्सर महीने में 3-4 चक्कर उस ट्रक ड्राइवर ने लगाए और जब जब आए तब तब ये लड़की दिखी। ट्रक ड्राइवर को भी उससे कुछ हमदर्दी हो गई, ये भी अपना मानने लगी। ट्रक ड्राइवर की उम्र हो चुकी थी लगभग 55-60 साल, इधर लड़की 16-17 साल की थी। तो एक दिन ऐसे ही ये लड़की जब जा रही थी अपनी ट्यूशन के लिए तो ट्रक ड्राइवर भी निकल रहा था। ट्रक ड्राइवर ने इस लड़की को देखा तो उस लड़की से कहा कि कहाँ जा रही हो? लड़की ने बताया कि अंकल उसी कोचिंग पे जा रहे हूँ। ट्रक ड्राइवर कहता है कि मैं भी उसी डायरेक्शन में जा रहा हूँ, तो एक काम करो, आओ तुम बैठ जाओ, मैं तुम्हें आज छोड़ देता हूँ, नहीं तो रोज़ तो तुम पैदल जाती हो। अब उस ट्रक ड्राइवर ने इतने लगाव के साथ जब ये लाइन बोली तो इस लड़की को भी लगा कि चलो ठीक है, चले चलते हैं। लड़की ट्रक में बैठ गई। बैठने के बाद उस ट्रक ड्राइवर ने उसको एक पानी दिया पीने को और कहा कि तुम थक गई होगी, लो पानी पी लो। लड़की पानी पीती है। पीने के बाद अचानक से उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है, फिर उसे दिखना बंद हो जाता है और उसके जो होश थे वो फाख्ता हो जाते हैं। इसके बाद क्या हुआ क्या नहीं हुआ, कितना वक्त लगा, उसे कुछ भी नहीं याद। थोड़ी देर बाद जब उसकी आंख खुलती है, जब अपने आप को संभालती है, अपने आसपास चीज़ों को देखती है, तब वो देखती है कोई एक कमरे में बंद है। फ़ौरन वो दरवाज़ा पीटती है, पीटने के बाद बाहर निकलने की कोशिश करती है।
जैसे ही बाहर निकलने की कोशिश करती है, बाहर से कई महिलाएं आती हैं। आने के बाद उसकी बुरी तरह पिटाई करती हैं। पिटाई करने के बाद कहती हैं कि यहाँ से जाने की कोशिश मत करना। लड़की जब ये तमाम चीज़ अपने साथ देखती है कि कुछ लोग आते हैं, आने के बाद उसकी पिटाई कर रहे हैं, हैरान होती है। हैरान होने के बाद पूछती है कि मैं हूँ कहाँ और आप लोग मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हैं? तो उस पर वो लोग बताते हैं कि तुम इस समय कोठे पर हो और अभी तुम उत्तरप्रदेश के मेरठ में हो। अब लड़की उत्तराखंड के अल्मोड़ा की पहुंच गई मेरठ। लड़की परेशान है, लेकिन उसकी ना कोई सुनने वाला ना कुछ कहने वाला। लड़की ने कई बार बचने की कोशिश की, मदद मांगने की कोशिश की, लेकिन पंद्रह से बीस दिनों तक लगातार उसे टॉर्चर किया जाने लगा, उसको मारा जाने लगा। तब तक मारा पीटा गया जब तक इस लड़की को अंदर ही अंदर ये बैठा नहीं दिया गया कि अब तुम्हारा यही भविष्य है, तुम्हारा यही मुस्तकबिल है और यहीं अब तुम्हें रहना, तुम यहाँ से निकल नहीं सकती। महीनों तक उस लड़की ने बचने के, निकलने की न जाने कितनी कोशिश की, लेकिन ना ही शीतल वहाँ से निकल पाई, ना ही किसी ने उसकी मदद की। जब जब वो निकलने की, भागने की कोशिश करती, उसे बस मारा जाता, ना ही उसे खाना दिया जाता ठीक से, ना ही पानी दिया जाता, ना ही कोई सुख सुविधा मिलती। एक कपड़े में वहीं पड़ी रही और अंत में महीने भर गुजरने के बाद जब शीतल टूट गई और उसने उस कोठा मालिक की सत्या को स्वीकार कर लिया और कहा कि शायद अब यही मेरा भविष्य है, तब जाके उसको पहली बार एक कस्टमर के सामने भेजा गया। कस्टमर आता है, मालिक को पैसे देता है, इसके साथ रेप करता है। रेप करने के बाद वो चला जाता है और अब से यही इसकी ज़िंदगी का दस्तूर हो गया। वक्त गुजरता रहा, लगातार इसको जिस्म परोसी में ढकेला जाने लगा। लेकिन एक चीज़ ऐसी थी शीतल के पास जो शायद अब तक वहाँ पे मौजूद किसी लड़की में नहीं थी। पहला, चूंकि ये बहुत पढ़ी लिखी लड़की थी, पढ़ने लिखने में बेहद तेज़ थी, तो जब कोई कस्टमर इसके पास आता, कोई व्यक्ति इससे मिलने आता, तो इसके बातचीत का जो लहजा था, जो ये पढ़ी लिखी अंदाज में उससे बात करती थी, वो चीज़ें उन कस्टमरों को बड़ा आकर्षित करती थी। और दूसरा, ये इतनी खूबसूरत थी कि शायद वैसी कोई लड़की उस पूरे कोठे पर नहीं थी। तो वक्त के साथ साथ जब ये दोनों चीज़ें लोगों ने देखी तो इसकी डिमांड उस पूरे कोठे पे बढ़ती चली गई। अब इसकी डिमांड बढ़ती चली गई तो जो कोठा मालिक था वो भी खुश होता चला गया, यानी जो आपा ये कोठा चला रही थी वो भी खुश थी कि चलो इसकी वजह से डिमांड्स बढ़ी है, लोग आ रहे हैं। देखते देखते जो कोठा मालिक था, यानी जो मालकिन थे, उनसे भी संबंध अच्छा हो गया, वो भी इसको काफ़ी मानने जानने लगी। वक्त गुजरने के साथ साथ ये अपने पूरे परिपक्वता के साथ अपने धंधे में जुटती चली गई। शुरुआत में जब ये मना करती थी तो उस टाइम इसको कुछ स्टेरॉयड की दवाई भी दी गई, कुछ इंजेक्शन्स भी लगाए गए ताकि इसके हार्मोन्स उस हिसाब से बढ़ें और इसका जो फिज़िकल अपीयरेंस है वो बहुत डेवलप हो जाए। बहरहाल वक्त के साथ साथ जब शीतल को भी लगा कि अब नहीं निकल सकते, तो इसने भी उस सत्ता को स्वीकार कर लिया और जिस्म परोसी के धंधे में जुटी रही। तमाम चीज़ें चलती रही, अपने आप को इसने उसी चार दीवारी में कैद करके रख लिया।
थोड़ा वक्त गुजरता है और गुजरने के बाद अलग-अलग संस्थाओं के लोग भी आते थे इस जगह पे। कई ऐसे लोग थे जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के मेंबर्स थे, वो चेक करने आते थे कि यहाँ पे कोई ह्यूमन ट्रैफिकिंग तो नहीं हुई है। हालांकि सारी लड़कियाँ ह्यूमन ट्रैफिकिंग से ही आई थी, लेकिन तब तक उनका ब्रेन वॉश कर दिया जाता था, इतना बता दिया जाता था कि अगर तुम मुंह खोलोगी तो चीज़ें बेहतर नहीं होंगी तुम्हारे लिए। साथ ही वहाँ पे ये भी देखा जाता था कि कोई चाइल्ड प्रोस्टिट्यूशन ना हो, यानी कोई बच्ची, कोई नाबालिग लड़की भी वहाँ ना आई हो, हालांकि वो भी आती थी। बहरहाल ऐसे लोग आते थे, आने के बाद बातचीत करते थे, कई वेलफेयर के लोग आते थे। तो ऐसे एक महिला आती है, आने के बाद वो तमाम लोगों से बातचीत करती है, तमाम लोगों से मिलती है। बातचीत करने के दौरान उसकी मुलाकात शीतल से भी हुई। वो महिला जब शीतल को देखती है तो देखने के बाद बड़ा हैरान होती है, क्योंकि शीतल पहली बात तो पढ़ने लिखने में बेहद अच्छी और दूसरा उसकी शक्लो सूरत इतनी खूबसूरत। वो परेशान हो। उस महिला ने इससे पूछा कि आप बेटा इतनी खूबसूरत हो, इतनी पढ़ी लिखी मालूम होती हो, तो यहाँ कैसे? अब ये चीज़ जब उस महिला ने इससे पूछा तो इसने अपनी पूरी कहानी बताई और कहा कि मैं इस हिसाब से पढ़ने जा रही थी और एक ट्रक ड्राइवर ने मुझे यहाँ ला के बेच दिया, तब से मैं यहीं फंसी हुई हूँ। उसके बाद उस महिला ने पूछा कि क्या तुमने बचने की कोशिश नहीं की? जब इसने एक और दर्द भरी कहानी सुनाई। दरअसल अलग-अलग लोगों के साथ सर्विस देने के दौरान ये एक बार ये प्रेग्नेंट हो गई थी। अब प्रेग्नेंट हुई, इसका अबॉर्शन उस कोठे की मालकिन ने करवाया नहीं, इसने एक बच्चे को जन्म दिया। <clears throat> बच्चे को जन्म देने के दौरान जब एक बच्चे की ये माँ बनी तो कहीं ना कहीं उस बच्चे से इसे लगा हुआ, चूँकि नौ महीने इसने अपने उस कोख में रखा था, तो जब भी अब ये निकलने की कोशिश करती तो पहले मारा पीटा जाता था, लेकिन जब से बच्चा हो गया तब से उस बच्चे को एक जगह रखा गया और ब्लैकमेल किया जा रहा कि अगर तुम निकलोगी तो उस बच्चे को मार देंगे। लिहाजा अब शीतल के पास कोई ऑप्शन ही नहीं था। अब ये तमाम चीज़ जब वो वेलफेयर की महिला सुनती है, सुनने के बाद बड़ा अफसोस करती है, मदद की गुंजाइश बताती है, कहती है कि मैं तुम्हारी मदद करूँगी। लेकिन खैर वो महिला अपने तरीके से लड़ती रही, लेकिन इस कोठे की मालकिन का सिस्टम थोड़ा ऊपर तक था। उस महिला ने कुछ ज़्यादा खास किया नहीं या फिर कर नहीं पाई। वक्त गुजरता चला गया, लेकिन जब इस संस्था से जुड़े होने की वजह से उस महिला से इस शीतल की बातचीत हुई, तो बातचीत के दौरान अब शीतल को भी थोड़ा सा उस महिला से लगा हो गया और उसे लगा कि शायद जो ऐसी संस्थाओं से जुड़े लोग होते हैं वो दिल के बड़े अच्छे होते हैं। वक्त गुजरा और एक लड़का आता है और इत्तेफाक देखिए कि वो लड़का भी ऐसे ही एक संस्था से जुड़ा था। लड़का अलग अलग लड़कियों से बात करता है, सबसे पूछता है कि क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है।
शीतल से भी उसने पूछा, शीतल ने भी अपना सुख दुख बताया। अब चूंकि शीतल को उस महिला पे इतना भरोसा था, तो उस महिला की वजह से शीतल को यह भी लगने लगा कि शायद ये लड़का भी बढ़िया होगा। दोनों के बीच बातचीत हुई। शीतल इतनी खूबसूरत थी कि लड़का पहली ही नज़र में शीतल को दिल दे बैठता है। शीतल को बाहर लेके जाता है घुमाने के लिए। घुमाने के बाद उसके साथ वक्त गुजारता है। वक्त गुजार के वापस आता है। वापस आने के बाद उससे कहता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। अब एक लड़की जो पिछले कई सालों से जिस्म परोशी कर रही है, जिसके शरीर को सिर्फ कई लोगों ने नोचा, खसोटा और भूख विलास की चीज़ें समझी, पहली बार कोई ऐसा लड़का था जिसने कहा था कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। शीतल की आंखों में आंसू आते हैं। आंसू आने के बाद उसे पहली बार लगा कि हाँ, इस नर्क भरी ज़िंदगी में भी जीने की कोई उम्मीद है। शीतल भी दीपक को पसंद करने लगती है। दोनों अब अक्सर मिलते रहे, एक दूसरे से बातचीत करते रहे। जो सर्विस, जो काम अब तक वो पैसे से कर रही थी, पैसे लेके, पहली बार उसने किसी के साथ अपनी रजामंदी के साथ की थी। वक्त गुजरा, दोनों एक दूसरे के प्यार में सीरियस हो गए। लेकिन जब इधर सीरियस होते चले गए, उधर दीपक लगातार कहता रहा कि मैं तुमसे शादी करूंगा। शीतल भी पहली बार टूटे हुए जीवन को फिर से सजो रही थी। तभी एक दिन शीतल को एक खबर पता चलती है, और खबर इतनी अफसोसनाक थी जो वास्तव में शीतल की आंखों में आंसू ला देता है। दरअसल शीतल को पता चलता है कि दीपक की तो कहीं और शादी हो रही है, और दीपक चूंकि शीतल की खूबसूरती पे फिदा था, इस वजह से बस उसे यूज कर रहा था। एक लड़की जो इतने दर्द भरी ज़िंदगी में जी रही थी, इतनी तकलीफ़ों को उठा रही थी, पहली बार किसी लड़के से उसे उम्मीद की किरण दिखी थी। और जब उस लड़के ने इस लड़की के साथ ऐसा कुछ किया तो शीतल बुरी तरह टूट जाती है। टूटने के बाद उसको कुछ समझ नहीं आता कि क्या करें क्या ना करें। उसको पूरी दुनिया पे अब भरोसा नहीं था। वो फिर से अपनी उस दलदल भरी ज़िंदगी में लौटती है। लगातार अलग अलग लोगों के साथ वो सोती रही, लगातार अलग अलग लोगों के साथ जिसमें पड़ोसी करती रही। वक्त गुजरता चला गया, हफ्ते गुजरे, हफ्ते महीनों में बदल गए, महीने साल में बदल गए। और एक दो साल गुजरने के बाद अचानक से जो पहली महिला थी जो किसी वेलफेयर से आई थी, उसके पास इस कोठे की मालकिन ने फ़ोन किया, और ये फ़ोन लगभग दो साल बाद आया था। फ़ोन करने के बाद कोठे की मालकिन कहती है कि दीदी, आपको याद होगा कि यहाँ पे एक शीतल नाम की लड़की थी। कोठे की मालकिन जब ये चीज़ बोलती है तो वो वेलफेयर वाली महिला कहती है कि बिल्कुल मुझे याद है, और उसका नेचर तो आज भी मुझे नहीं भूलता। तो इस पर वो कोठे वाली महिला कहती है जो आपा थी कि उसकी तबीयत ख़राब है और पहली बार वो कह रही है कि मुझे आपसे ही मिलना है। अब चूंकि शीतल और उस महिला के बीच इतना लगाव था कि जब बीमारी की खबर सुनती है तो फ़ौरन वो भागी भागी आती है। आने के बाद उसको समझाती है, पूछती है क्या हुआ। शीतल को देखने के बाद कहीं ना कहीं उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, चूँकि शीतल सूख के काटा हो चुकी थी और पूरा चेहरा काला हो गया था, मानो ये वो शीतल है ही नहीं। फ़ौरन डॉक्टर से वो महिला मिलती है। मिलने के बाद कहती है कि इसके इलाज में जितने भी खर्चे लगेंगे आप इलाज कीजिए, सारा पैसा मैं दूंगी। लेकिन उसके बाद डॉक्टर कहते हैं कि अब इसको बचाया नहीं जा सकता, चंद लम्हों की ये मेहमान है।
उस महिला ने पूछा क्या हुआ है? तो उसने कहा इसके सो इस लड़की को एड्स हुआ है। अब एड्स का नाम सुनते ही उस महिला के पैरों तले ज़मीन खिसक गई। उसने फ़ौरन उस कोठे की मालकिन को फटकारना शुरू किया, कहा कि तुमने इस तरह का काम क्यों करवाया, तुम जिस पर उसी करवाती थी तो एक प्रोटेक्शन के साथ करवाती। उस महिला ने कहा कि मैं प्रोटेक्शन देती थी, लेकिन शीतल ने जानबूझ के अपनी मर्जी से प्रोटेक्शन यूज नहीं किया। तब शीतल से पूछा गया क्यों? तब शीतल ने हंसते हुए कहा कि मुझे अपने उस बंदे से बदला लेना था, उस दीपक से जिसने मेरे साथ खिलवाड़ किया और मुझे इस कदर तोड़ दिया। यहीं से कहानी फिर एक साल पहले पहुंच जाती है। दरअसल जब दीपक शीतल को इस तरह से छोड़ता है, उसको तकलीफ देता है, तो शीतल जान के भी अनजान बन जाती है। अनजान बनने के बाद फिर दीपक के प्यार में पड़े रहने का नाटक करती है। इधर जो शीतल थी अलग अलग लोगों से बिना प्रोटेक्शन के, बिना कॉन्डोम के सेक्स करती है, उनके साथ फिजिकल रिलेशन बनाती है। कई मर्दों के साथ लगातार करने की वजह से किसी मर्द को एच I V AIDS था, इस वजह से शीतल को भी एड्स हो जाता है और उसका प्लान ही यही था कि उसको कहीं से एड्स हो जाए। जैसे एड्स होता है, एड्स होने के बाद वो दीपक को बुलाते हैं, उसके साथ सब कुछ करती है ताकि दीपक को भी एड्स हो जाए। उसके बाद दीपक को भी एड्स होता है। और कहानी का क्लाइमेक्स आप देखिए कि जिस हॉस्पिटल में शीतल उस दिन एडमिट थी, उसी हॉस्पिटल में दीपक भी एड्स से एडमिट था। दोनों अगल बगल के रूमों में एडमिट थे। डॉक्टर ने जब ये पूरी कहानी सुनी थी, उसके बाद शीतल ये तमाम चीज़ें बता ही रही थी, तभी जो डॉक्टर था वो आता है। आने के बाद शीतल को बताता है कि जिसके बारे में तुम लगातार पूछती रही हो, आज उसकी मौत हो गई, यानी दीपक एच I V AIDS की वजह से मारा गया। जैसे ही ये खबर शीतल सुनती है, सुनने के बाद उसके चेहरे पे हल्की सी मुस्कान आती है। कुछ घंटे उसकी सांसें और चलती है और फिर वो भी दम तोड़ देती है। अब इस कहानी को जब आप सुन रहे हैं तो आपके पास दो चीज़ें आई। पहला, शीतल की ज़िंदगी कितनी नर्क भरी थी और उसने बदला लिया, लेकिन बदला लेने के चक्कर में उसने न जाने कितने और मर्दों की ज़िंदगी ख़राब कर दी। क्योंकि ऐसा नहीं था कि उसे पता था कि किस मर्द की वजह से उसे एच I V AIDS हुआ। वो लगातार सोती चली गई कई लोगों के साथ। इस वजह से अगर बीच में उसे हुआ था तो उसके बाद जितने भी लोग उसके साथ सो रहे थे सबको एड्स हुआ होगा। तो न जाने कितने घर बर्बाद हो गए, लेकिन शीतल के साथ भी अच्छा नहीं हुआ। तो इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है, आप भी कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो आपसे कल फिर मुलाकात हुई किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, अपना देश का ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।